हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि हम सबको पता है कि Nepal और भारत एक बहुत ही अच्छे पड़ोसी देश है। दोनों में भाईचारा भी है और ऐसा माना जाता है कि दोनों देशों में बेटी और रोटी का संबंध है। पर क्या आपको पता है कि जो चीज हम भारत में 10 लाख रुपए में खरीदते हैं, अगर वही चीज आप Nepal में खरीदने जाओगे तो आपको 3 गुना ज्यादा पे करना पड़ेगा। मान लो महिंद्रा स्कॉर्पियो आप भारत में 10 लाख रुपए में खरीदते हो, अगर वही चीज आप Nepal में खरीदने जाओगे तो आपको इंडियन करेंसी में 30 लाख रुपए पे करना पड़ेगा। पर भारत सरकार ने Nepal की जनता के लिए open boarder के साथ-साथ इस चीज का भी प्रबंध कर दिया है कि जितने में भारत के लोग जो भी चीजें भारत में खरीद सकते हैं या यूज कर सकते हैं, उतने में ही Nepal की जनता भी खरीद सकती है और उसका यूज भी कर सकती है। तो सवाल यहाँ उठता है कि अगर भारत सरकार ने Nepal की जनता के लिए कोई प्रतिबंध नहीं लगाया है तो चीजों का दाम भारत के मुकाबले Nepal में 3 गुना बढ़ कैसे जाता है? तो इसका कारण सिर्फ एक ही है, वो है Nepal की निकम्मी सरकार। Nepal का नीति नियम और कानून ही Nepal की जनता को हर तरफ से लूटने में लगी है। भारत सरकार अपने तरफ से भले ही Nepal की जनता के लिए कोई प्रतिबंध न लगाए, लेकिन Nepal की अपनी सरकार Nepal की खुद की जनता के लिए बहुत सारी प्रतिबंध लगाती है। भारत सरकार ने तो Nepal की जनता के लिए यहाँ तक कह दिया है कि जितने दाम में भारत के लोग कोई भी चीज खरीद सकती है, उतने ही दाम में Nepal की जनता भी खरीद सकती है। लेकिन रियलिटी यह है कि Nepal की जनता जब भारत में कोई सामान खरीद कर Nepal में ले जाती है तो उसको बॉर्डर पर ही इतना ज्यादा tax और कस्टम ड्यूटी लगा दिया जाता है कि उसका price बढ़ते बढ़ते 3 गुना तक बढ़ जाता है। अगर Nepal की जनता India आकर महिंद्रा स्कॉर्पियो खरीदती है तो उसको nepali करेंसी में 20 लाख रुपए पड़ता है, लेकिन उसको Nepal में ले जाने के लिए इतना ज्यादा tax और इतना ज्यादा कस्टम ड्यूटी पे करना पड़ता है, उसका price बढ़ते बढ़ते 60 लाख तक पहुंच जाता है। तो सवाल यहाँ उठता है कि Nepal की खुद की सरकार क्यों Nepal की जनता को इस तरह से लूट रही है? तो इसका कारण है Nepal सरकार की लालच। Nepal गवर्नमेंट की जितनी भी इनकम होती है उसमें इन टैक्सों का बहुत ही बड़ा हिस्सा है और इसीलिए Nepal की जनता जितने भी पैसे देश विदेश जाकर अपना खून पसीना एक करके जितना भी पैसा कमाती है, वो Nepal की सरकार इन्हीं माध्यमों से उनको लूट लेती है। जिस तरह से भारत की सरकार Nepal के लोगों पर रहम बरसाती है, अगर उसी तरह से Nepal की खुद की सरकार अपने ही लोगों पर रहम करे तो आज Nepal के हर घर में एक अपना खुद का बाइक होगा और एक अपनी खुद की गाड़ी होगी। समस्या तो यहाँ तक है कि Nepal में जितने में लोग बाइक खरीदते हैं उतने में भारत में एक सेकेंड हैंड कार आ जाती है। तो अब चलिए बात करते हैं, अगर Nepal की सरकार Nepal की जनता से इतना ज्यादा tax वसूल कर तो क्या उस tax का फायदा Nepal की जनता तक पहुंच भी पाती है या नहीं? तो इसका जवाब है बिल्कुल नहीं। Nepal जियोग्राफिकल रूप में भले ही एक छोटा देश है, लेकिन करप्शन के मामले में ये बहुत ही आगे है। Nepal में हर साल अरबों रुपए का बजट निकाला जाता है, लेकिन उसका 50% भी विकास के कामों में यूज नहीं किया जाता है। और इसमें सिर्फ Nepal की सरकार की गलती नहीं है।
इसमें वहाँ की जनता की भी गलती है, क्योंकि ये जनता ही है ऐसे सरकार का चुनाव करती है जो कि सही से बोल भी नहीं सकते, तो वो विकास का काम कैसे सही से करेगी। Nepal देश में इतनी पोटेंशियल है कि अगर वहाँ पर सही से काम किया जाए, वहाँ सही से सरकार चलाया जाए, तो ये दुनिया का नया सिंगापुर देश बन सकता है। Nepal प्राकृतिक सौंदर्यता से भरिपूर्ण है। जल स्रोत के मामले में Nepal दुनिया का दूसरा सबसे धनी देश है और इसमें बिजली उत्पादन की असीम क्षमता है। अगर Nepal की सरकार चाहे तो Nepal टूरिज्म इंडस्ट्री में बहुत ही आगे जा सकता है। Nepal के लोग भी बहुत ही ज़्यादा मेहनती होते हैं, लेकिन यहाँ पर अपॉर्चुनिटी ना होने के कारण से वो देश विदेश जाकर काम करते हैं। पर अगर Nepal की सरकार खोखली राजनीति को छोड़कर टूरिज्म डेवलपमेंट में, इलेक्ट्रिसिटी मैनेजमेंट में और फॉरेन इन्वेस्टमेंट को लाने में ध्यान दे तो Nepal में भी Nepal की जनता के लिए बहुत सारे अपॉर्चुनिटी का निर्माण किया जा सकता था। दोस्तों, आज का हमारा वीडियो Nepal के बारे में, उम्मीद करता हूँ आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छी लगी है तो आप हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।